और सब को नमस्कार सबसे का बहुत धन्यवाद आपने पीछली को बहुथ ज़्यादा सपोर्ट किया बहुत जादा वीऊसस में आए उसका आप सबसुने जादा धन्यवाद पर एक बादका मलालमी है कि जितने लोगों ने वीडियो देख़ा है उनमें से बहुत कम लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है जो के अच्छी बात नहीं है क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है उसको शूट करो फिर उसको एडिट करो उसके बाप जूद अगर सब्सक्राइब नहीं आते हैं तो मन को थोड़ा सा तो आप समझते हो अपने नौर्थ इंडिया में लगबग जो में फसल बोई जाती है उनमें से गेहूं धान कोटन और गन्ना है जैसे अपने मान लेते हैं युपी हर्याणा राज्थान पंजाब में ये फसले होती है पर कुछ लोग बागवानी भी लगाते हैं सबजी की भी ख खेती के बारे में बताएंगे यहां आपको पपलर की खेती के बारे में जानकरी देंगे पपलर के जो खेत हैं उनमें अपने जाएंगे खेत में वहां किसान से मिलेंगे जो वहां पर खेती कर रहे हैं उनसे जानेंगे कि ये पोद्दा कितने गाता है कितने में बिखता है कितने साल की खेती है, पपलर के बीच में क्या क्या फसले होई जाती है लोग कैसे गड़ी लगा देते हैं यहां पर अभी आपको डेटेल में बताते हैं पपलर की खेती लोग कैसे करते हैं यहां अभी अपने चलते हैं यह देख लो जी यह इसको बोलते हैं यह है पपलर यह मेरे को लगता है चार-पंश हाल का हो गया है यह पेड़ यहां यह जिगादरी से अपने पॉंटा सर्पी साव की तरफ जाते हैं तो ये रस्ते में सभी लोगों ने सभी किसान भाईयों ने पपलर की खेती ही कर रहे हैं सभी किसान भाई पपलर की खेती कर रहे हैं सभी तरफ देख लो आसपास हर जगया आपको पपलर ही पपलर नजराएंगे यह देखो कि यहां देखते हैं अपने को कोई किसान भाई मिला तो उनसे बात करके देखते हैं कोद्दा कितने काता है विक्ता कितने का है कितने साल की खेती है हर चीज आपको बताने की कोशिश करेंगे कि यह देखो यह पपलर है कितना बड़ा तना है बहुत बड़ा है काफी बड़ा है यहां पर फेक्टरियां भी है जो प्लाइबोड बनते हैं वो यहां पर ही बनते हैं बहुत बड़ी बड़ी फेक्टरियां यहां पर प्लाइबोड की दूर दूर तक आपको देखोगा पपलर ही पपलर में जरा रहे हैं यहां पपलर की खेती लोग ज़्यादा करते हैं ग सानों का माना है कि पपलर में आमधन ज्यादा होती है कि पपलर में ज्यादा होती है इसमें एक बात हो रहा है इसमें आप Intra Cropping भी रिमें इसमें एक बात हो रहा है जो मेरे को अच्छी लगई इसमें आप म supernatural भी बहुए कर सकते है यानि के इसके बीच कोई और फसली भी लगा सकते है जैसे गेहूं बगे रहा है कनक बगे रहे न यह भी इसमें लग सकती है यह तो कितना स्पेस पड़ा है यह लगता है 20 वाई 20 में फिट की दूरी पर लगते होंगे अकि यहां पर कोई फार्मर नहीं है देखते हैं कोई मिला तो आगे चल कर देखते हैं आगे मेरे को लगता है यह गेहूं काटी हुई है इसमें से सामने देखते हैं आगे चल के यह देखते हैं यह पपलर के बीच में गेहूं लगा रखी है यह गेहूं लगाई थी अभी काटी है यह देखते हुआ यह पपलर थोड़ा छोटा है पतला है यह अभी लगाया होगा शायद यह मोटा है यह प्राणा है यह प्लाट प्राणा है और यह वड़ा नया है यह वड़ा नया है यह देखो प्रिफए नसिए कर Wonka कि अुपोरी एक पादी टुआ। कि यह तूड़ी बनाने वाली मशीन चल रही है यहां पर एक किसान भाई यहां तो रहा है इदर देखते हैं आएगा तो पुछते हैं कि यहां कि आपका है आपका है इसे पुछत पंजाब तो पुछते हैं कोई मिल नहीं रहा है यहां पुछते हैं कि यहां कि यहां कोई किसार भाई नहीं मिल रहा है यह बोल रहा है कि हम तो बाहर से आए हुए है कोई और खेत में देखते हैं चलके आजो साथ में किसी बाई ने अगर अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो किर्प्या सब्सक्राइब जरूर कर लें आगे नए नहीं वीडियो बडिया बढ़ियाए नई नहीं खेटी की नहीं एडिया को जो जिसमें नहीं नहीं चीज आपको दिखाएंगे आगे चलके तो इसलिए आप काउच्आब में नाटरश किता आज निबेदन है किर्पया चैनल जरूर सब्सक्राइब करें किर्पया निवेदन है चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले और अब जो गंटी वाला बन होता है उसको एक रदाए क्रिकल्कанич को लाल वाला बटन है जो सब्सक्राइब वाला बहुत बना है उसके पास घंटी वाला बटन आएगा फिर बहुत बना है यह जरूर करना है ठीक है चलो भी चलते हैं दूसरे खेत में किसी के पास कोई मिलेगा तो दो औा स्च्राइब चलते हैं पीछ